अगर नियत अच्छी हो, तो नसीव कभी बुरा नहीं हो सकता उस जगे हमेशा खामोश रहना, जहां दो कोड़ी के लोग अपनी हैसियत के गुनगाते हों ये सच है के अपनों के साथ वक्त का पता नहीं चलता, पर ये भी सच है के वक्त के साथ अपनों का भी पता चलता है लक्ष पर आधे रस्ते तक जाकर कभी वापस न लोटें, क्योंकि वापस लोटने पर भी आधा रस्ता पार करना पड़ेगा भाग्य को और दूसरों को दोश क्यों देना, जब सपने हमारे हैं, तो कोशिशें भी हमारी होनी चाहिए बहुत सुन्दर संदेश, एक चिडिया ने मधुमक्खी से पूछा, कि तुम इतनी महनत से शहद बनाती हो, और इनसान आकर उसे चुरा ले जाता है, तुम्हें बुरा नहीं लगता मधुमक्खी ने बहुत सुन्दर जवाब दिया, इनसान मेरा शहद ही चुरा सकता है, पर मेरी शहद बनाने की कला नहीं, कोई भी आपका क्रियसंद चुरा सकता है, पर आपका हुनर नहीं नेक लोगूं की संगस्से हमेशा भलाई ही मिलती है, क्योंकि हवा जब फूलों से गुजरती है, तो वो भी खुश्बुदार हो जाती है देल से बनो, पर जरूर कुछ बनो, क्योंकि लोग वक्त के साथ खैरियत नहीं, हैसियत पूछते हैं यदि आपको ये चैनल पसंद आए, तो आप इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें आप अपने सुझाओ, नीक के दिये गए, इमेल आइडी पर भी सेंड कर सकते हैं धन्यवाद, आपका दिन मंगल मैं हो